गुड आफ्टरनून दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों अभी ना दिन के तीन बज चुके हैं भाई, और अभी मैं बच्चों को ना स्कूल से लेकर के घर पहुंचा हूं भाई। सुबह से ही ना थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो रही है और मौसम बहुत ही सुहाना है आज, ठंडा है मौसम। और मैं ना बैठा हुआ था और अपने चैनल को देख रहा था, तो दो तीन दिन पहले एक भाई का ना मैसेज आया हुआ था। तो अभी जैसे मैंने देखा ना, तो उस भाई ने ना मैसेज के अंदर ये पूछ रखा था कि भाई care after kidney transplant के बारे में ना वीडियो बनाओ। तो मैं अभी बैठा हुआ था, तो मैंने सोचा कि चलो भाई इसके बारे में थोड़ा सा हम आप लोगों के साथ में मैं डिस्कस कर लूँ कि भाई kidney transplant के बाद हमें कौन कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए। देखिए दोस्तों, kidney transplant एक ना बहुत ही बड़ा एक्सपीरियंस होता है, और transplant को अगर हम सक्सेस बनाना चाहते हैं, transplant लाइफ को हम अच्छे से जीना चाहते हैं, तो भाई उसके लिए कुछ बातें हैं जिनको हमें हमेशा फॉलो करना चाहिए। और वह कौन कौन सी बातें हैं उनकी अगर हम बात करें तो भाई जैसे सबसे पहले जो आपका रूम है ना, उसके अंदर ना सफाई अच्छी होनी चाहिए। डेली उसके अंदर पोछा लगना चाहिए, जो आपकी बेडशीट है वो डेली चेंज होनी चाहिए। एक तरह से आपका जो रूम है ना वो अच्छे से क्लीन होना चाहिए भाई। उसके अंदर ज़्यादा लोगों की एंट्री नहीं होनी चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आपके केयर टेकर को छोड़ करके। दोस्तों इसके अलावा जो आपका टॉयलेट है, वॉशरूम है, बाथरूम है, वो अलग होना चाहिए, सेपरेट होना चाहिए और डेली उसकी साफ़ सफाई होनी चाहिए। इसके अलावा एक साल तक आप कोशिश करें कि भाई बाहर भीड़ भाड़ के एरिया में जाने से बचें, और अगर किसी कारण से आपको बाहर जाना भी पड़ रहा है तो मास्क लगा करके जाएं, और कोशिश करें कि आपको भीड़ में एंट्री ही ना करनी पड़े। दोस्तों इसके अलावा दिन के अंदर ना चार से पाँच लीटर पानी आपको डेली पीना है, और जो पानी है आपका उबला हुआ हो या फिर आरओ का पानी आपको पीना है, सादा पानी आपको नहीं पीना है, आपको आरओ का या फिर उबला हुआ पानी पीना है। दोस्तों इसके अलावा जो सीज़न की सब्जियां हैं वो आप ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। अगर हम फलों की बात करें तो पहले फलों को अच्छे से गर्म पानी में थोड़ा उबाल लें, उसके बाद आप उनको खा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों हमें पता नहीं होता भी मार्केट में से जब हम फल खरीद करके लेके आते हैं ना, तो उसके ऊपर पता नहीं भाई किस किस के हाथ लगे हुए होते हैं, कैसा उसके ऊपर हो सकता है कि बैक्टीरिया भी किसी तरह का हो। अगर तो अगर हम सादे पानी से उसको धो करके अगर खाते हैं ना, तो जो उसके ऊपर बैक्टीरिया होता है ना वो अच्छे से साफ नहीं होता है भाई, वो मरता नहीं है। तो ज़रूरी है कि उसको थोड़ा गर्म पानी में उबाल लें। उबालने से जो उसके ऊपर बैक्टीरिया होगा ना वो ख़त्म हो जाता है, तो हमें ना जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन का जो रिस्क है वो नहीं रहता। दोस्तों इसके अलावा सप्ताह में कम से कम आप पाँच बार एरोबिक एक्सरसाइज ज़रूर करें। इसके अलावा जो भी आपकी एंटी रिजेक्शन मेडिसिन है वो आप डेली लें, उनका टाइम कभी भी स्किप ना करें। और इसके अलावा कोई भी बीमार व्यक्ति है आपके आसपास, चाहे आपकी फैमिली का मेंबर हो या फिर कोई और हो, तो आपको उसके पास नहीं जाना है और ना ही उसको अपने पास बुलाना है। आपको हर संभव कोशिश करनी है कि भाई उससे आप थोड़ी दूरी बना करके रखें। अगर कोई इमरजेंसी है, आपको मिलना भी पड़ेगा उनसे, तो मास्क लगा करके आप मिलें, थोड़ी दोनों के भी अपने और उनके बीच में थोड़ी सी दूरी मेंटेन करके रखें, या फिर हो सके तो उनको भी मास्क लगाने की एडवाइस आप दें। तो आपको हर हाल में अपने आप को इन्फेक्शन से बचा करके रखना है। हाल ही में मैं आपको बता दूं दोस्तों, एक लेडीज़ है जो कि यूट्यूब के ऊपर अक्सर kidney से रिलेटेड अपना जो एक्सपीरियंस शेयर करती है, रश्मि सिंह के नाम से उनका चैनल है। और उन्हें ना पिछले कुछ दिनों पहले फंगल इन्फेक्शन हुआ था भाई, और उसके बाद में वो एडमिट हुए और जो इन्फेक्शन था वो अंदर ही अंदर इतना फैल गया कि भाई उनकी जो पोजीशन है ये है कि अब उनको ना दोबारा से डायलिसिस शुरू हो चुके हैं भाई। कंडीशन थोड़ी सी ख़राब हो गई है और उनको सिर्फ स्टार्टिंग में ना फंगल इन्फेक्शन हुआ था, जिसके कारण धीरे धीरे उनकी जो प्रॉब्लम बढ़ती गई और अभी रनिंग के टाइम में वो डायलिसिस अपना करवा रहे हैं। तो भाई आपको ना हर संभव कोशिश करनी है कि अपने आप को इन्फेक्शन नहीं लगने देना है। और जैसे कि अभी ये बारिश का मौसम है, इस मौसम के अंदर ना फंगल इन्फेक्शन का रिस्क ज़्यादा रहता है, क्योंकि भाई हमारे चारों तरफ सीलन का माहौल है, सीलन हर जगह हमें देखने को मिलती है क्योंकि बारिश हो रही है। तो इस मौसम में ना अपनी केयर करना बहुत इम्पोर्टेंट है भाई। हो सके तो आप अपने आसपास सीलन जहाँ भी है उसको या तो हटवा दें या फिर अपनी सेफ्टी आप खुद करें। और हर संभव कोशिश करनी है भाई किसी तरह का आपको इन्फेक्शन ना आए। अगर आप इन्फेक्शन को अपने नज़दीक नहीं आने देते हैं, आप अपने आप को, आप अगर अपने आप को इन्फेक्शन से बचा लेते हैं ना, तो आप एक हेल्दी transplant लाइफ एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ बातें हैं जिनको अगर आप अपने लाइफ के अंदर डालते हैं तो आपकी जो transplant लाइफ है ना वो बहुत ही अच्छी और बेहतर रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो से संबंधित अगर आपके कोई सवाल या सुझाव है जो आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो कमेंट्स ज़रूर करें, और जल्द ही एक नए टॉपिक के साथ एक नया एक्सपीरियंस लेकर के आप लोगों से ना दोबारा मुलाकात होगी। तो तब तक के लिए ना मुझे दे इजाज़त, नमस्कार।